हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल में। उम्मीद है आप लोग खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। बड़ू के चरण ईश्वर छोटू को ढेर सारा प्यार। आज लेके आए किचन के ऐसे tips जो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाले हैं। पहला tips, अक्सर हमारे साथ ऐसा होता है कि हमारी हेवी साड़ियाँ होती हैं जिनका वर्क ख़राब हो जाता है धोने पर। एक दो बार पहनने पर हम इन्हें धोना बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं क्योंकि फिर ये पहनने लायक नहीं रहती है। और फिर अगर हम इसे साफ़ नहीं करेंगे तो इसमें पसीने की बदबू या फिर गंदगी सी महसूस होने लग जाती है। तो इसे साफ़ करने के लिए आपको इसे धोना ही ज़रूरी नहीं है, आप इसे वैसे भी फ्रेश रख सकते हो। तो अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ऐसा कैसे होगा, तो इसके लिए आपको लेना एक चम्मच बेकिंग पाउडर, एक चम्मच डिटर्जेंट पाउडर, आप इसे सर्फ भी बोल सकते हो। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद में जुराब में डाल देनी है। आप चाहो तो जुराब में डाल दीजिए या किसी भी कपड़े में डाल दीजिए। अच्छे से डालने के बाद में उस पर गांठ लगा देनी है। देखिए इस तरह से मैंने डाल दिया है। अब हमारे कपड़ों में ना तो पसीने की बदबू आएगी, अलग सी एक महक आएगी हमारे कपड़ों में और ये फ्रेश रहेंगे। तो आप लोग इस छोटे से ट्रिक को एक बार ज़रूर आजमा सकते हो। आपके हेवी कपड़े बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। जब तक आप एक या दो बार पहनते हो या पाँच से छः बार पहनते हो, आप इस तरीके को आजमा सकते हो। आपके कपड़े बिल्कुल महकते हुए रहेंगे। फिर आपको ज़्यादा ही लगे कि हमारे कपड़े ज़्यादा ही ख़राब होने लग गए हैं तो आप इजी ला सकते हो और उसे अच्छे से साफ़ कर सकते हो। कोई दिक्कत नहीं है, आपके कपड़े बिल्कुल साफ़ हो जाएंगे। आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप हेवी कपड़ों पे क्या यूज करते हो। tips नंबर दो, जब भी हम चीनी लेके आते हैं, एक साथ हम खूब सारी चीनी लेके आ जाते हैं, फिर उसमें नमी सी हो जाती है और हमारी चीनी एक दूसरे पे चिपकने लगती है। तो इसके लिए आपको न्यूज़पेपर लेना है, टिश्यू पेपर भी ले सकते हो, उसमें एक चम्मच आपको चावल रख देने हैं। चावल रखने के बाद में आप इस तरह से पेपर या टिश्यू पेपर को बंद कर देना है ताकि चावल हमारे चीनी में मिक्स ना हो। देखिए इस तरह से बंद कर देना है। फिर आपको जिस भी डब्बे में आप चीनी रखना पसंद करते हो उसमें रख दीजिए। पहले आपने जो चावल वाली पाउची बनाई थी ना, उसे रखना है, फिर इसमें चीनी डाल देनी है। आपकी चीनी बिल्कुल भी मॉइस्चराइज़र नहीं छोड़ेगी और एकदम फ्रेश रहेगी। तो इस तरह से आप कितनी भी चीनी स्टोर कर सकते हो, आपकी चीनी बिल्कुल मार्केट जैसी रहेगी, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। tips नंबर तीन tips हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होने वाला है, तो ये tips देख के बगैर मत जाना। जैसे अब मौसम बदलता रहता है कि कभी सर्दी कभी गर्मी कभी हल्की फुल्की सर्दी सी रहती है, तो हमारे गले में खराश सी हो जाती है, दर्द सा होने लगता है, फिर हम भाग के डॉक्टर के पास जाते हैं। तो अब आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं, एक बार पानी को काट कर पीजिए। देखिए इस तरह से चाकू से पानी को काट लीजिए, फिर पीजिए, आपको तुरंत आराम आने लग जाएगा। एक बार आजमा कर जरूर देखना। पहले हमारी नानी दादी पहले हमें ऐसे ही पानी पिलाया करती थी, आजकल तो फिर भी हम डॉक्टर के पास जाने लग गए हैं। पहले तो ऐसा कुछ नहीं होता था, बस इसी से हमारा इलाज हो जाता था। तो आप लोग ज़रूर बताना कि किसकी नानी दादी इस तरीके को आजमाती थी। चौथा tips, प्याज। जब भी हम प्याज काटते हैं तो हमारी आंखों से तो इतने आंसू आते हैं कि ऐसा लगता है कि बाढ़ ही आ जाएगी। लेकिन अब आपको इस बात की फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। आप न्यूज़पेपर, टिश्यू पेपर या रुमाल कुछ भी ले सकते हो, उसे हल्का सा गीला कर लेना है। फिर आप जहाँ प्याज काट रहे हो वहाँ उसे रख दीजिए। आपकी आंखों में से एक भी आंसू नहीं आएगा और आप हंसते हंसते प्याज काट दोगे। अगर कोई भी टिप पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक किए बगैर बिल्कुल भी मत जाना।